जब कढ़ी पत्ता का पौधा दो तीन साल का हो जाता है, तब इसके ऊपर ये फल लगने शुरू हो जाते हैं। तब समझ लो आपका पौधा जो है मैच्योरिटी गेन कर चुका है। आपको सामने बेर जैसे फल दिखाई दे, दे रहे होंगे जो गोल गोल ग्रीन ग्रीन से दिख रहे हैं। जब ये फल हल्के पर्पल या ब्लैक कलर के हो जाएँ तो समझ लो ये पक चुके हैं। इन पके हुए फलों में कड़ी पत्ता के बीज होते हैं। देखिए कुछ कुछ फल जो है मेरे पौधे पे ब्लैक हो रहे हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। मेरे पौधे ने नई ग्रोथ भी स्टार्ट कर ली है। इन पके हुए फलों में कड़ी पत्ता के बीज होते हैं, जिन्हें हम बारिशों में ग्रो कर सकते हैं और कड़ी पत्ता को stem cutting से भी ग्रो कर सकते हैं। मैं अपनी इस वीडियो में कड़ी पत्ता के बीज और कटिंग लगाने की विधि स्टोर कर, शेयर करने वाली हूँ। कुछ दिन पहले मैंने मानसून में जो खाद कड़ी पत्ता में डालनी चाहिए उसकी वीडियो शेयर की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, उसे भी ज़रूर देखिए। अगर आपने वो खाद अभी तक अपने पौधे में नहीं डाली है तो उसे भी ज़रूर डालिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata. Gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कटिंग लगाने के लिए जब भी आपने स्टेम लेनी है, वो ब्राउन कलर की स्टेम जो है, मैच्योर जो हो चुकी स्टेम है, उसे चूज करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मॉर्निंग का टाइम है। ये स्टेम देखिए मेरी कितनी मोटी मोटी सी है, पेंसिल के जितनी मोटी है और ब्राउन भी हो चुकी है। जो ग्रीन स्टेम होती है वो मैच्योर नहीं होती है। तो आपने इस तरह की स्टेम जब भी कटिंग लगाना हो तो इस तरह की स्टेम आपने लेनी है। और देखिए मैंने पौधे में पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद 10-15 मिनट के बाद फिर आपने इसकी कटिंग लेनी है, क्योंकि सभी कटिंग्स में पूरी स्टेम्स में वो पानी जो है पहुंच जाता है, फिर हमारी कटिंग का मॉइस्चर लॉस नहीं होता। तो यहाँ से 2-3 नोड एरिया के नीचे से 5-6 इंच की आप कटिंग लें, इससे बड़ी कटिंग आप ना लें, फिर वो कटिंग जो है फेल हो जाती है। देखिए कटिंग मैंने ले ली है, तो जहाँ से मैंने कटिंग कट की थी वहाँ पे मैं ये फंगीसाइड पाउडर ले लगा रही हूँ ताकि पौधे का मॉइस्चर लॉस ना हो। और ये जो पाउडर मैंने लगाया है ये ब्राइट कंपनी का है, ये मार्केट में बीजों।
वाली शॉप पर आपको आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए कटिंग मैंने ले ली है तो इसकी जो नीचे की स्टेम्स हैं, ये मैंने सीड को जो है कट कर लिया है। नीचे के जितने भी पत्तियाँ हैं, सबको मैं कट कर दूँगी। पहले सीड पॉड को हम खोलेंगे खोल कर इसके बीज निकालेंगे। देखिए, एक तो सीड पॉड बहुत छोटा सा है, इसका बीज भी बहुत ही छोटा सा निकला है। आपको दिखा रही हूँ, एक सीड पॉड में एक ही बीज होता है। तो इसका ऊपर का जो छिलका है, इसको उतार दें आप। उतारने के बाद इसमें से बीज निकाल लें। देख, ध्यान रहे कि बीज टूटे ना। तो ये बीज जो बड़ा सारा है, ये ग्रो होने के इसके पूरे पूरे चांसेज है। ये मेच्योर बीज है और ये छोटा है, ये कच्चा बीज है। जो हमने कटिंग कट की थी, उसके ऊपर दो बीज लगे हुए थे तो दोनों ही कट हो चुके हैं। तो मैंने सभी पत्तियाँ जो है इसकी हटा दी हैं। स्टेम के ऊपर जितनी भी पत्तियाँ थी ताकि ये पौधा जो है पूरी अपनी एनर्जी रूट्स बनाने में लगाए, ना कि पत्तियाँ निकालने में लगाए। टिप्स की कटिंग भी अच्छी तरह से कर दें। टिप्स की जो स्टेम है वहाँ से कट कर दें ताकि और पत्तियाँ पौधे पर ना निकलें। जहाँ जहाँ से इसके नोड एरिया ओपन है, वहाँ वहाँ पर स्टेम के ऊपर मैं इस ये फंगीसाइड पाउडर लगा रही हूँ। आप इसकी जगह पे हल्दी पाउडर या दाल चीनी पाउडर आपकी किचन में मौजूद होगा, उसको भी लगा सकते हैं। जो भी चीज़ घर में अवेलेबल हो, आप इसकी जगह पे एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी चीज़ हो घर पे, उसी को आप यूज कर लें। तो देखिए, ये जो गार्डन सॉइल है, फोर्टी परसेंट तो इसमें गार्डन सॉइल है पॉट में और फोर्टी परसेंट इसमें है रिवर सैंड। तो ट्वेंटी परसेंट मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट मैंने मिलाई है, तो थोड़ा सा मैं इसमें मिलाऊंगी फंगीसाइड पाउडर। तो देखिए, ये मिट्टी बहुत ही भुरभुरी सी बन गई है। चार इंच का ये पॉट है, इसमें ड्रेनेज होल बहुत सारे से हैं। ड्रेनेज होल हमेशा पॉट में बने होने चाहिए, जब भी आप कटिंग लगाओ, बीज लगाओ या कोई पौधा लगाओ। तो देखिए, पहले मैंने इसको, देखिए थोड़ा कैमरा साइड पे हो गया, अच्छी तरह से मैं मिट्टी को मिक्स कर रही हूँ फंगीसाइड पाउडर डालने के बाद। मिक्स करने के बाद हम इसको मिट्टी को मॉइस्चर मॉइस्ट कर लेंगे, थोड़ा पानी डाल देंगे। नीचे तक मिट्टी जो है पूरी मॉइस्ट हो जानी चाहिए, सूखी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए। फिर मिट्टी जो है, सूखी मिट्टी जो कटिंग का मॉइस्चर खींच लेती है। तो ये जो पौधा है कटिंग कड़ी पत्ता का, ये मॉइस्चर लविंग प्लांट है, इसलिए मिट्टी में हमेशा हल्का मॉइस्चर आप बना कर रखें। तो देखिए, दो तीन नोड एरिया को हम मिट्टी में डालेंगे। होल बना लिया है मैंने मिट्टी में। तो इस तरह से होल बनाकर ही आप डालें। थोड़ा मैं होल में फंगीसाइड पाउडर डालूँगी ताकि रूट्स को किसी भी तरह की बारिशों में फंगस ना लगे। जो बारिशों में आ, क्या होता है कि फंगस लगने के पूरे पूरे चांसेज होते हैं। अगर कटिंग को फंगस लग जाए फिर वो फेल हो जाती है। साइडों से अच्छी तरह से मिट्टी को प्रेस कर दे ताकि कोई भी एयर बबल्स ना रहे। स्टेम के नीचे हवा अगर चली जाती है तो फिर भी ये कटिंग फेल हो जाती है। अब इस कटिंग को हम किसी ऐसी जगह पे प्लेस करेंगे, किसी पेड़ के नीचे जहाँ से इसको छनकर हवा धूप मिले या सेमी शेड में या इसे जो मॉर्निंग की दो घंटे की सनलाइट मिले। तो देखिए दूसरा पॉट भी सेम प्रोसेस से मैंने रेडी कर लिया है। इसमें मैंने थोड़ा फंगीसाइड पाउडर मिक्स कर लिया है। इसमें भी उसी क्वांटिटी में वर्मी कंपोस्ट डाली है, रिवर सैंड और वो डाली है मैंने गार्डन सॉइल। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद देखिए मिट्टी इस तरह से गीली गीली ही रखें जब बीज उगाए आप, बिल्कुल सूखी मिट्टी ना हो ताकि अगली बार पानी हम तब डालेंगे जब इसमें हल्का मॉइस्चर रह जाएगा। कटिंग का और बीज का बिल्कुल भी मॉइस्चर सूखना नहीं चाहिए मिट्टी का। तो ये मिट्टी मैंने एक पॉट में चार इंच का ही ये पॉट है, दो बीज ही डाले हैं। तो दोनों को मैं अच्छी तरह से इस तरह से मिट्टी के साथ कवर कर दूंगी। बहुत ज़्यादा गहराई पर ये बीज नहीं डालने हैं, बस एक इंच की गहराई बहुत होती है इन बीजों के लिए। तो कुछ ही दिनों में ये जो बीज है हमारे अंकुरित बन जाएंगे। जो कटिंग लगाई है वो एक मंथ में जो है ग्रो होगी। तो कटिंग को हिलने नहीं देना है। तो वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you for watching.